तो हेगाईज असलाम अलेकुम कैसे हो आप लोग, I hope कि आप सब ठीक होंगे, मैं हुछ सेफ और आज की इस वीडियो के अंदर हम दिखने वाले फोटोशॉप में स्लाइस टेक्स्ट एफेक्ट को बनाना तो लेते हैं टेक्स्ट टूल, simply यहाँ पर टाइप कर लेते हैं, हमें जो वर्ड चाहिए, इसका साइज इंग्रेस कर दूँगा, बैक्राउंड को सिलेक्ट करके मैं यहाँ से सिंपली सेंट्र अलाइन कर लेता हूं, जूम करके आपको यह एफेक्ट बनाना बताऊंगा, एक सिंपल सी ट्रिक है, जो विजुली इसको ऐसे बताएंगे कि यह कट हो चुका है, और स् कर लेता हूं, बैक्र Sutabol भूल आपको इस वाले लेर को कंवर्ड स्मार्ट अबजएक्ट में कनवर्ड करना है, और यहाँ पर सिंपली आपको ऑलट प्रेस करके मास्क वाले अप्शन बहेख करना है, मैस्क होको आई 거지 दिन आपको फिर से कंट्रल ज है प्रेस करके इसी लेर को आप duplicate करना है फिर से आपको mask quality option पर क्लिक करना है और control eye plus sky करके उपर वाला जो portion है वो फिर से लेकर आना है अब आपके पास दो slice है जैसे के आप देख रहे हैं मैं simply एक layer को यहाँ पर इन दोनों के बीच में add करूँगा new layer को और यहाँ से मैं brush tool को select करूँगा और color मैं pick कर लूँगा इसके background का और आपको बस इसके बीच में brush से draw करना है ताकि एक थोड़ा सा depth तायर हो और एक shadow जैसा create हो जाए और आपको first layer को select करना है simply arrow keys की मदल से आपको थोड़ा सा side को थोड़ा सा हटा लेना है simply मैं यहाँ से एक line copy कर लेता हूँ again मैं यहाँ पे text layer को select कर लेतके वह line को paste कर लेता हूँ gotham का मैं यहाँ फिर से एक font लूँगा gotham normal और इसका size मैं रख दूँगा 8 pixel simply यहाँ से white color को मैंने pick कर लिया आप अपने हिसाब से adjustment कर सकते हैं जो भी आपका word है size मैं इसका first adjust कर लेता हूँ बस इसको आपको text के नीचे रख देना है तो यह आपका effect ready है उम्मिद करता हूँ कि यह tutorial आपको अच्छा लगाऊंगा ऐसे और भी tutorials मैं लेकर आने होना है तो इस चैनल को subscribe कर देना इस वीडियो को आपके friends के साथ में share कर देना और हो सकते तो मुझे Instagram के उपर follow कर देना वहाँ पे आप DM कर सकते आप अपने जो भी question से comment box के अंदर drop कर सकते मिलते हैं हमारे next video के अंदर तब तक के लिए take care